दोस्तों, अगर आप भी रविंद्र Jadeja को शानदार ऑलराउंडर मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, wicket wicket wicket, Ravindra Jadeja की हैट्रिक से घुटनों पर आई ऑलमाइटी मुंबई इंडियंस की टीम, तो खुशी से उछल पड़ी उनकी पत्नी रीवा Jadeja. रविंद्र Jadeja की शानदार परफॉर्मेंस के साथ जब Jadeja ने पकड़ा था जानलेवा कैच, उड़ गए थे उनके भी होश। तो आखिर बीच मैदान में Jadeja के लिए ऐसा क्या किया रीवा ने, जिनका दिलों को छू लेने वाला रिएक्शन देखते ही देखते हो गया जमकर वायरल। उसका पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रविंद्र Jadeja और महेंद्र सिंह धोनी में कौन है चेन्नई के लिए सबसे महत्वपूर्ण खिलाड़ी? हमें नीचे comment करके जरूर बताइए। दोस्तों, वानखेड़े के मैदान पर जहां मुंबई के बल्लेबाज तबाही मचाने के इरादे से उतरे थे, रविंद्र Jadeja ने उनके परों को कुतरते हुए मुंबई की पारी को उड़ान भरने से पहले ही जमीन पर गिरा दिया। महेंद्र सिंह धोनी के तुरुप के इक्के बनकर जब रविंद्र Jadeja गेंदबाजी करने आए, तब उनका पहला शिकार बने पॉकेट डायनामो ईशान किशन, जो बत्तीस रन बनाकर खेल रहे थे। उसके बाद तो रविंद्र Jadeja ने रुकने का नाम तक नहीं लिया और अपनी आग उगलती हुई गेंदबाजी से मुंबई की पारी को तहस नहस कर दिया। आपको बता दें, उन्होंने मुंबई के सबसे महंगे खिलाड़ी कैमरन ग्रीन को कॉट एंड बोल्ड किया, लेकिन यह सुनने में जितना आसान लग रहा है वैसा है नहीं। ग्रीन ने उनकी गेंद पर बहुत तेज शॉट लगाया था और गेंद रॉकेट की रफ्तार से जा रही थी, लेकिन बीच में रविंद्र Jadeja आ जाते हैं और पलक झपकने से पहले ही गेंद को अपने हाथों में फंसा लेते हैं। Jadeja ने जिस तरीके से गेंद को पकड़ लिया था, उसे देखकर महेंद्र सिंह धोनी से लेकर पूरा स्टेडियम हैरान था। तो वहीं उनकी पत्नी रीवा की भी आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि रविंद्र Jadeja जैसा तूफानी फील्डर ही उसे पकड़ सकता था। उन्होंने दो विकेट लेकर मुंबई की पारी की कमर चटका दी, लेकिन वह इतने में ही नहीं रुके। उन्होंने पिछले मुकाबले के हीरो तिलक वर्मा को केवल बाईस रनों के निजी स्कोर पर चलता कर अपने विकेटों के खाते में एक और बल्लेबाज का नाम शुमार कर लिया। चार ओवरों में कोटे में रविंद्र Jadeja ने केवल बीस रन खर्च किए। मुंबई के तीन सबसे बड़े बल्लेबाज का शिकार कर उनके लिए काल का दूसरा नाम बन गए। उनके शानदार प्रदर्शन के बाद वह मैन ऑफ the match के दावेदार तो बने ही, साथ ही साथ उन्होंने जमकर वाहवाही भी लूटी। वहीं उनके शानदार प्रदर्शन पर उनकी पत्नी रीवा Jadeja भी बेहद खुश नजर आई। पहले Jadeja के कैच पर उनका हैरानी भरा रिएक्शन जमकर वायरल हुआ, तो रविंद्र Jadeja की शानदार परफॉर्मेंस के बाद उन्होंने Jadeja पर जमकर प्यार लुटाते हुए जो कुछ भी किया वह लोगों को खूब पसंद आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, रविंद्र Jadeja तो चेन्नई के लिए इस मुकाबले में हीरो बन गए, लेकिन आपको क्या लगता है कि धोनी के रिटायर होने के बाद क्या Jadeja को चेन्नई का कप्तान बनाना चाहिए? हमें नीचे comment करके जरूर बताइए और ऐसी शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।